नमस्कार प्रेविध्यार्थियों हमने राम लक्षमन परश्वराम सम्वाद जो की तुलसिदाज जी की सर्वस्रिष्ट करती रामचरित मानस से लिया गया है उसका अध्यनाच प्रारम कर दिया है तो आईए हम पहला पद लेते हैं पहले मैं इसका सैस्वर वाचन कर रही हूँ उसके पश्चाथ हम इसका भावार्थ और शब्दात करेंगे नात संबदनू भंज निहारा हुईं केउं एक दास तुम्हारा आईउस काह कहिन किन मोही सुनी रिसाई वो ले मुनी कोही सेवकु सूजो करे सेवकाई सेवकु सूजो करे सेवकाई अरी करनी करी करेऊं लडाई सुनाओ राम जेही सिवधनू तोरा सहस भावसम सो रिपु मोरा सो बिलगाओ बिहाई समाजा नत मारे जेहेई सब राजा सुनी मुने बचन लखन मसकाने बोले पर सुधरेई अव्माने भो धनई तोरी लेरिकाई कभाउन असिरिस कीनी गोसाई यही धन पर मम्ता केही हेतू सुनी रेसाई कह ध्रगुकुल केतू रेरप बालक काल बस बोलत तोहीन संभार धनवी सम्त्र पुरारी धनू विदित सकल संसार परशुराम शिवधनुष तोड़े जाने के बाद राजा जनक की सभा में उपस्तित हो चुके हैं और उनके राम और लक्षमन के वीज़ो वारतला प्रारम हुआ है उसी को हम यहाँ पढ़ रहे हैं तो देखिए राम जो है परशुराम से कह रहे हैं नात संब्धनुभंज निहारा कि हे नात शिवधनुष को तोड़ने वाला होयों क्यों एक दास तुमारा कि कोई आपका सेवक ही होगा आयसू, आयसू मतलब आज्या उनके शब्दार्थ देखते जाईए आयसू अर्थात आज्या क्या आज्या है, मुझे आप क्यों नहीं कहते कि क्या आज्या है और आप मुझे क्यों नहीं कहते सुनी रिसाई बोले मुनि को ही रिसाई मतलब क्रोध से यह सुनकर के जो क्रोधी मुनि अर्थात परशुराम जी है वो क्या कहते हैं सेवक को सोजो करे सेवकाई अरी करनी करे करे लड़ाई कि सेवक अर्थात जो दास होता है वह तो वो होता है जो सेवकाई मतलब सेवा करम करे अरी करनी करी करे ही लड़ाई और जो अरी करनी अर्थात शत्रूता का कर्म यह जो शब्द है आपका, शत्रूता का कर्म, कि जो शत्रूता का कारे करता है, वो तो शत्रू होता है, है ना, कि तो युद्ध करे, वो सेवक नहीं होता था, अरी करनी, मतलब शत्रूता का कारे करने वाला, तो क्या करेगा, युद्ध करेगा, वो सेवकाई नहीं करेगा, स बिल गाव बिहाई समाजा अलग हो जाए नद्द मारे जे ही सब राजा नहीं तो जो सभी राजा है वो मारे जाएंगे सुनी मनु बचने लखनमुस्काने लखन था लक्षमण की मुनिके इस प्रकार के बढ़ बोले बचनों को सुन करके लक्षमन जो है वो मुस्कुराने लगते हैं बोले पर सुध्रही अवमाने अवमाने अर्थात अपमान करते हुए देखिए अवमाने अपमान करते हुए परशुराम का अपमान करते हुए क्या बोलते हैं बहुत धनही तोरी लरिकाई कि ही मुनिवर बाले अवस्ता में अनेग धनुश हमने तोड़े हैं कि हमने न जाने कितने धनुश बचपन में तोड़े हैं कभों उन्हें असी रिस कीन गोसाई 80 मतलब ऐसा रिस मतलब गुसा कीन ही मतलब किया है कि तब तो आपने गुरुवर कभी भी इतना गुस्ता नहीं किया यही धेन उपर मन्ता कही है तू कि इसी धनुषपर आपकी मम्ता मतलब मम्ता अर्थात प्रेम इसी धनुषपर आपकी मम्ता किसलिए है सुनी रिसाइक कहे ब्रगुकुल की तू यह सुनकर ब्रववश की ध्वजा अर्थात परशुराम जो हैं वो क्रोध से क्या बोलते हैं देखो रेड़नरप बालक कालबस रेड़नरप बालक रे क्या है संबोधन के लिए है कि हे राजपुत्र बोलत तो ही ने संभार कि कालबस होने के कारण बोलने में तुझे जराभी समझ नहीं है अर्थात संभार नहीं है संभार मतलब समझ ही होता है धनुई सम त्रिपुरारे धनुई धनुई मतलब धनुश त्रिपुरारे धनुई मतलब भगवान शंकर का धनुश कि यह संसार भरको ग्यात है से लेंगे हम इसकार, विदित सकल संसार, कि यह संसार भर को ग्यात है, कि यह शिव धनुष क्या धनुई के समान है, अर्थात यह जो धनुष है, यह सामाने धनुष के समान नहीं है, यह तो भगवान शंकर का धनुष है, तो इस प्रकार इसका हम भावार्थ करेंगे, धन्य वाद.